बजट पेश होने से पहले बाज मोदी काबिनेट की बैठक कहोगी, काबिनेट की बैठक में बजट को मंजूरी दी जाएगी और इसके बाद वितमांत्री निर्मला सिता रमन संसत के लिए रवाना हो जाएगे फिर आम बजट को पेश किया जाएगा तो आज पहले एक जो प्रोटोकॉल होता है बजट पेश करने से पहले वो पूरा प्रोसेस निभाय जाएगा जिसमें बजट पेश होने से पहले आज मोदी काबिनेट की बैठक होगी, काबिनेट की बैठक में बजट को मंजूरी मिले इसके बाद वितमंत्री निर्मला सीता रमन संसत के सदन पटल पर बजट को रखने वाली है तो सुबे सवादस बजे मोधी काबिनेट की बैठक है जिसमें बजट को रखा जाएगा और उस पर मोहर लखेगे सरकार के बजट का पिटारा खुलने वाला है हर वर्क को इस बजट से धिरो उमीदे हैं हमारे साथ कुछ महिलाएं हैं महिलाओं को इस बजट से क्या कुछ उमीदे हैं उस पर बात करेंगे चर्चा करेंगे और जानेंगे कि इस बार बजट में क्या कुछ चाहती हैं सीधे शुरुवात करते हैं आप से पहले शुरुवात करते हैं आप पहले अपना नाम बताएए और क्योंकि बजट आने वाला है तो महिलाओ को क्या होगी है मेरा नाम रिना त्रपाठी है मैं एक हाउस वाइफ हूं बजट मलब बजट अगर देखाजा अबसे पहले हमारे किचन से सुरू होता है जो कि आर्थिक चीजे हैं हमारे जैसे तेल हो गया मनलब किच्छन का कीच्छन का ग्रोसरी बाकी स्कूल के खर्चे हैं चिकिस्ता है औ और भी हमारे जो डेली के हैं तो मतलब सरकार को चाहिए जो आम आदमी है जिसके पास रोजगार है उसके लिए तो ठीक है जो नहीं जिसके पास ब्योसाय कुछ है तो वो क्या करेगा आम इंसान डेली कमाता है कुछ हमारे जो हमसे नीचे हैं लो लोवर वाले हैं तो वो डेल अगर उनके यहां कस्मिक कोई ऐसी घटना हो गई तो विचारे क्या करेंगे? महिलाओं को राहत मिलनी चाहिए आपको क्या लगता है कि इस बार बजट में क्या कुछ होना चाहिए? में ऐसा करें कि सबकों लाजद में यह नहीं कि केवल जो सर्विस वाला है, सर्विस क्लास का वो टेक्स बर रहा है, बाकी लोग रक्सी चोरी कर रहा है, उस पर ध्यान देना चाहिए और आए के शोद बढ़ा हैं, ताकि हम लोग इस तरह से परिशान न हुए और सिक्षा भी पड़ी डिमांड यह है, क्योंकि यह आज कल मिडिल क्लास हो चाहिए, अपर क्लास हो चाहिए, लोगर क्लास के लिए, सबके लिए जरूरी हो सबसे ज़्यादा खर्चीला है, हम प्राइवेट स्कूलों के फीस कम से कम गवर्मेंट निर्धारित कर दे, कि आपको कितनी ले कम से कम सरकार के पास इतना भंडार तो होना चाहिए, कि उसका एक मूले निर्धारित हो, यह नहीं कि दाल दोसों में पहुंच गई, तो आप कहते हो कि बच्चों को प्रोटीन दो, कैसे देंगी प्रोटीन, और एक चीज़ और कहना चाहती हूँ, कि महिला वर्म को कम से कम रोजगार की व्यवस्था जरूर करनी चाहिए, क्योंकि वही घर चलाती है